दोस्तों, क्या आपके भी ब्लॉग में लोगो contentURL या फिर contentURL इन लोगोस का एरर आ रहा है? जैसे ही आप गूगल सर्च कंसोल पे यहाँ पे अपनी वेबसाइट को देखेंगे और लेफ्ट साइड आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएगा एनहेंसमेंट पर लोगोस का ऑप्शन। यहाँ पर देखिए थर्टी थ्री पेज यहाँ पर इफेक्टेड है इस एरर से। नीचे मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पे contentURL इन लोगोस और यहाँ पर दूसरा एरर भी है लोगो contentURL. इनमें से कोई भी आपके में एरर आ सकता है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इसका मैं सॉल्यूशन इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सिंपल आपको चार से पांच में तरीके बताने वाला हूँ, एक एक करके सबको आप फॉलो कीजिए, आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगा। तो इसका सॉल्यूशन पहले आपको समझना पड़ेगा ये एरर क्यों आता है और आप लोग इसे कैसे फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि सब ब्लॉग के केस में ये थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा। तो आप लोगों को पहले देख लेना आपके ब्लॉग में कैसा है। तो यहाँ पर हम नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं थर्टी थ्री पेजेस यहाँ पर अफेक्टेड हैं। यहाँ पर आप पेजेस देख सकते हैं, यहाँ पर कितने पेजेस यहाँ पर अफेक्टेड हैं। ये मेरे एक सब्सक्राइबर का ब्लॉग है, उसने मुझे यहाँ पर एस एस डी एस का इस एरर को फिक्स करने के लिए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से आप पेज ओपन कर सकते हैं। इस, जैसे ये अफेक्टेड पेज है, इस पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये अननेम्ड आइटम आ रहा है, थोड़ा लोडिंग ले रहा है, तो थोड़ा सा वेट कर लेना है आपको। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये लिखा हुआ है इमेज ऑब्जेक्ट और यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है यूआरएल। और जैसे ही आप यहाँ पर फर्स्ट पे अभी क्लिक किया था मैंने, आप सेकंड थर्ड किसी पर भी क्लिक कर लीजिए, थोड़ा सा ये लोडिंग लेगा। तो देखिए जैसे ही आपने इस पर क्लिक किया, इसमें भी सेम लिख के आएगा, आपके में कुछ और भी लिख के आ सकता है, लेकिन यहाँ पर देखिए बिल्कुल सेम कंटेंट लिख के आ रहा है। सब में आपको एक बार देख लेना, चेक कर लेना सब में सेम आ रहा है या डिफरेंट आ रहा है। मैं एक एक करके सबको चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सब में बिल्कुल सेम एरर आ रहा है। तो अब आपको करना क्या है, आपको सिंपली ये इमेज यूआरएल का जो एरर है इसे फिक्स करना है लोगों के लिए। तो इसे मैं कट कर देता हूँ। अब इसे फिक्स करने के स्टेप्स मैं आपको एक एक करके बताता हूँ आप लोगों को क्या करना है। तो आप लोगों को पहले आ जाना है अपने वर्डप्रेस के यहाँ पर डैशबोर्ड पर। ये एरर ज्यादातर उन्हीं लोगों का आता है जो जैग में जेमग या फिर यहाँ पर जे न्यूज की थीम को यूज करते हैं। ये जे न्यूज की ये थीम इसमें वेबसाइट में यूज हुई है, तो उन्हें ही ज्यादातर ये एरर आता है। तो पहला स्टेप मैं आप लोगों को बता देता हूँ आप लोगों को क्या करना है। तो सबसे पहले आप लोगों को आ जाना है यहाँ पर लेफ्ट साइड पर। यहाँ से आप लोगों को कॉपी कर लेना है अपने यहाँ पर वेबसाइट का यूआरएल और न्यू टैब पर आकर आपको सर्च करना है गूगल रिच रिजल्ट चेकर। ये आपको सर्च कर देना है। जैसे आप इसे सर्च करेंगे आपको पहले नंबर पे दिख जाएगी ये website search dot Google dot com. इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर यूआरएल पेस्ट करना है और टेस्ट यूआरएल पर क्लिक कर देना है। मोबाइल यहाँ पर स्मार्टफोन गूगल बॉट रहने दीजिए। तो ये टेस्ट हो रहा है यूआरएल। मैं फास्ट कर देता हूँ वीडियो को, ये थोड़ा ज्यादा टाइम ले रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिख के आ गया three errors detected some are invalid. तो थ्री एरर यहाँ पर डिटेक्ट हुए हैं, सम इनवैलिड। तो यहाँ पर नीचे आना है आपको। तो आप लोग देख सकते हैं ये वन वैलिड आइटम डिटेक्टेड और यहाँ पर ये ग्रीन टिक है दोनों पे और ये लोगोज वाले में ही यहाँ पर ये बना हुआ है आई का सिंबल इन्वर्टेड आई। तो आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं ये एरर है आपका अननेम्ड आइटम। और आप लोग इस पर क्लिक करके व्यू टेस्टेड पेज पर क्लिक करके स्क्रीनशॉट से देख सकते हैं आपकी वेबसाइट पे ही ये एरर आ रहा है, क्योंकि वेबसाइट का आपने यहाँ पर यूआरएल डाला था। तो ये लोगोस का ही एरर आ रहा है, बिल्कुल इस यहाँ से आप कंफर्म कर सकते हैं। तो ये आपके में लोगोस का एरर आ रहा है, तो आप लोगों को अब आ जाना है अपने डैशबोर्ड पर। एक बार आप चेक कर लीजिएगा, आपके में भी यही आ रहा है। फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है लेफ्ट साइड पर। आप लोगों को लेफ्ट साइड में यहाँ पर नीचे आ जाना है और अपीयरेंस पर एक बार कर्सर को आपको रखना है बस। यहाँ पर अपीयरेंस थोड़ा नीचे है तो देखिए ये आ गए हैं हम लोग। और यहाँ पर कस्टमाइज पर आपको क्लिक करना है। फिर उसके बाद आप लोगों को नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन दिख जाएगा जे एस नेम एल डी। तो यहाँ पर दिख रहा है ये J news J JSON L D schema settings, तो आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर होम पेज स्कीमा लिखा हुआ है, तो आपको होम पेज स्कीमा पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये ऑर्गेनाइजेशन में जो भी आपकी सिलेक्ट हो वो रहने दीजिए। फिर नीचे आना है और यहाँ पर लिखा हुआ है लोगो, तो अपलोड ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी लोगो, और यहाँ पर इंसर्ट ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी नेम। तो आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट का पहले तो नाम डाल देना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट इमेज लिखा हुआ है, तो आपको लोगो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। एक लोगो आप बना लीजिए और यहाँ पर मेरा लोगो रखा हुआ है पहले से, तो मैं डायरेक्टली यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। तो देखिए ये अपलोड हो चुका है लोगो। अब आप यहाँ पर ऑल्ट टेक्स्ट वगैरह में अपना नाम डाल सकते हैं वेबसाइट का, और नहीं तो आपको यहाँ पर चूज इमेज पर क्लिक कर देना है। तो ये इमेज सेलेक्ट हो चुकी है लोगो के लिए। फिर उसके बाद आपको नीचे आना है थोड़ा और यहाँ पर टेलीफोन कॉन्टैक्ट ये सब डला हुआ है, एरिया सेट इसे आप ऐसे ही रहने दीजिए। फिर आप लोगों को यहाँ पर और क्लिक कर देना है टैबलेट व्यू पर और मोबाइल व्यू पर। आप देख सकते हैं लोगो ऊपर आ रहा है। तो अब आप लोगों को कर देना है पब्लिश। फिर उसके बाद आपको आ जाना है बैक। तो ये फर्स्ट स्टेप था जो कि आपको फॉलो करना है। फिर सेकंड स्टेप में आपको बताता हूँ आपको सेकंड स्टेप पे क्या करना है। सेकंड स्टेप बहुत ही सिंपल है, आप लोगों को प्लगइन्स पर चला जाना है। यहाँ पर प्लगइन्स पर जाने के बाद आपको इंस्टॉल्ड प्लगइन्स पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे इन्होंने यहाँ पर प्लगइन इंस्टॉल किए हुए हैं। तो यहाँ पर एक एक करके जो आपको यूज़ के लिए ना लगे, जो अच्छे अच्छे प्लगइन नहीं है, किसी यूज़ में नहीं है, तो आप उसे हटा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एड डॉट टी एक्स टी में जाइए, ये रहने देते हैं, एलिमेंटर से रहने देते हैं, एलिमेंटर प्रो भी रहने देते हैं। और जैसे जितने भी यहाँ पर बिना काम के जो किसी काम के नहीं है प्लगइन्स, वो यहाँ से हम लोग कर देते हैं रिमूव। तो यहाँ पर जितने भी मुझे प्लगइन्स जो सही नहीं लगे, मतलब कि कोई यूज़ में नहीं है, वो आपको अननेसेसरी यहाँ से रिमूव कर देने हैं प्लगइन्स। फिर उसके बाद आप लोगों को आ जाना है यहाँ पर डैशबोर्ड पर। तो ये दूसरा स्टेप सिर्फ प्लगइन रिमूव करने के लिए था कि जितने भी अननेसेसरी आपके में यहाँ पर प्लगइन इंस्टॉल है उन्हें हटा दीजिए। आप कम से कम प्लगइन यूज़ करें तो आपकी वेबसाइट भी हैवी होगी और लोडिंग में भी काफ़ी टाइम लगेगा। अब थर्ड स्टेप आता है आप लोगों को थर्ड स्टेप जो फॉलो करना है इस एरर को फिक्स करने के लिए। तो आप लोगों को फिर से आ जाना है प्लगइन पर। प्लगइन पर आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ कर्सर रखना है, क्लिक नहीं करना है। और यहाँ पर ऐड न्यू आपको यहाँ पर दिख जाएगा, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है प्रोसेस के लिए। अब यहाँ पर सर्च बार दिख रहा है, यहाँ पर आपको करना है सर्च। जो मैं सर्च कर रहा हूँ वो आप लोग कर लीजिए सर्च। ये मैंने कर दिया डब्ल्यू पी फास्टेस्ट कैची।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डब्ल्यू पी सुपर कैची लिखा हुआ है और इंस्टॉल नाउ का ऑप्शन आपको दिख रहा है। इस प्लगइन को मैंने इंस्टॉल कर लिया है, इसे एक्टिवेट करने की बारी है। तो एक्टिवेट के लिए आपको सिंपल एक्टिवेट पर क्लिक कर देना है। अब आप लोगों को यहाँ पर प्लगइन्स पर आ जाना है, इंस्टॉल प्लगइन पर आपको क्लिक करना है। तो आप लोग यहाँ पर देख लीजिए कहाँ पर आपका ये प्लगइन आया है। तो ये है डब्ल्यू पी सुपर कैशी। तो ये प्लगइन में आप लोगों को अब आना है सेटिंग्स पर। सेटिंग्स पर आने के बाद यहाँ पर देखिए कैशी ऑन और कैशी ऑफ लिखा होता है, आप इसे ऑन अभी कर दीजिए। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और इसे बैक आ जाना है। फिर उसके बाद आप लोगों को जैसे आप ये ऑन कर देंगे थ्री टू फोर डेज आप लोगों को वेट कर लेना है ये करने के बाद। फिर उसके बाद आप लोगों को थ्री टू फोर डेज के बाद इसकी क्लियर करनी होगी कैशी। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप लोगों को क्लियर करनी है। तो आपको फिर से आ जाना है यहाँ पर प्लगइन पर और इंस्टॉल्ड प्लगइन पर। फिर इस प्लगइन के आगे सेटिंग्स पर आ जाना है। सेटिंग्स पर आने के बाद आपको नीचे आना है और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है डिलीट कैशी, तो आपको इस पर क्लिक करना है एक बार। तो देखिए ये डिलीट एक्सपायर्ड और डिलीट कैशी, तो ये यहाँ पर दिखा रहा है। अभी यहाँ पर कुछ भी कैशी नहीं है क्योंकि मैंने अभी इसे ऑन किया ही नहीं था। आप लोग ऑन कर लीजिएगा, फिर उसके बाद करिएगा। यहाँ पर डिलीट कैशी पर क्लिक कर देना है एक बार, तो ये डिलीट हो जाएगी। फिर उसके बाद आप लोगों को आ जाना वापस से डैशबोर्ड पर अपने। अभी हमने थ्री स्टेप फॉलो कर लिया। अब लास्ट जो फोर्थ स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ आपको क्या करना है। ये डिलीट कैशी करने के बाद आप लोगों को फिर से आ जाना है न्यू टैब पर और यहाँ पर सर्च करना है गूगल रिच रिजल्ट चेकर और यहाँ से वेबसाइट का यूआरएल भी कॉपी कर लीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को कोड पेस्ट करना है, वेबसाइट का जो लिंक है वो पेस्ट कर दीजिए। फिर यहाँ पर गूगल बॉट लिखा हुआ है तो यहाँ पर स्मार्टफोन ही रहने दीजिए। फिर उसके बाद test live URL, test URL पर क्लिक कर देना है। अब आप लोगों को नीचे आना है तो आप लोग देख सकते हैं three valid item detected tick बना हुआ है। और यहाँ पर देखिए जो लोगोस पर यहाँ पर बना हुआ था जो एरर का सिंबल, वो अब लोगोस पर टिक बन चुका है, यानी कि कोई भी यहाँ पर एरर नहीं बचा है। यहाँ पर मैंने कैशी भी अच्छे तरह से क्लियर नहीं की, तो देखिए यहाँ पर लोगोस का एरर फिक्स हो चुका है। अब आप लोगों को क्या करना है वो मैं बताता हूँ। लास्ट स्टेप है बिल्कुल फाइनल। आप लोगों को आ जाए गूगल सर्च कंसोल पर, इसे मैं रीलोड कर लेता हूँ एक बार पेज को। रीलोड करने के बाद आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में नीचे आना, एनहेंसमेंट पर आपको यहाँ पर नीचे लोगोस का ऑप्शन दिख जाएगा, उस पर क्लिक करके यहाँ पर एरर पेजेस आपको दिख जाएंगे कितनी है। यहाँ पर नीचे आना है आपको और यहाँ पर एरर पर क्लिक कर देना है, contentURL इन लोगोस। इधर आने के बाद आप लोगों को एक बार देख लेना है यहाँ पर वेबसाइट पर ये जो एच टी टी पी एस ये लिखा हुआ है, तो आप लोगों को एक बार इसे ओपन कर लेना है। आपकी वेबसाइट या किसी भी पेज को का यहाँ पर यू आर एल डला हो उस पर क्लिक करके एक बार देख लीजिए आप ही की वेबसाइट ओपन हो रही है।
कोई एरर तो नहीं आ रहा पेज ओपन होने में, ये आपको चेक करना है। देखिए ये सक्सेसफुली ओपन हो रहे हैं बिल्कुल, तो ये मैं कट कर देता हूँ। अब आप लोगों को यहाँ पर वैलिडेशन लिखा हुआ है, सी डिटेल्स पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर वैलिडेशन फेल हो चुका है, तो यहाँ पर आप लोगों को सी डिटेल्स पर क्लिक कर देना है और स्टार्ट न्यू वैलिडेशन पर क्लिक कर देना है। वैलिडेट के लिए आप लगा दीजिए। अब आप लोगों का ये वैलिडेशन का ये इनिशिएट हो रहा है आपका। अगर मैं पहले यहाँ पर ये अप्लाई कर चुके हैं वैलिडेशन के लिए, इसलिए ये फिक्स नहीं हुआ था, फेल हो गया था। अब मैंने ये प्रॉब्लम फिक्स कर दिया, अब ये वैलिडेट हो जाएगा कुछ ही दिनों में। तो ये देखिए वैलिडेशन स्टार्ट हो चुका है, ये आज की डेट डली हुई है। अब आप लोगों को ये वैलिडेशन का जैसे ही ये सक्सेसफुल हो जाएगा तो ईमेल आ जाएगा आपके यहाँ पर, जिससे आपके यहाँ पर गूगल सर्च कंसोल रजिस्टर उस ईमेल आईडी पर मेल आ जाएगा। नहीं तो आप लोग यहाँ पर फिर से लोगोस पर क्लिक करके नीचे आएंगे तो ये, ये लिखा हुआ है वैलिडेशन, इस एरर पर आप क्लिक कर दीजिएगा तो यहाँ पर वैलिडेशन स्टार्ट हो चुका है। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका वैलिडेशन फिक्स हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये तीन से चार दिन लेता है और कभी-कभी ज़्यादा भी ले लेता है, तो आपको वेट करना होगा और आपका ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं कितना इजीली हमने मेरे, मेरे सब्सक्राइबर की वेबसाइट का यहाँ पर लोगों का जो एरर आ रहा था contentURL का, वो मैंने फिक्स कर दिया बहुत ही ईजिली। अगर आपको ये contentURL लो, इन लोगोस का एरर आ रहा हो और आपको फिक्स करने कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं मैक्सिमम कमेंट्स का रिप्लाई देता हूँ। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो SUBSCRIBE करने के साथ साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा।